Hello children, how are you? I hope you all are fine and safe at your home. Children, today we read lesson 10, Dear Dear. इसमें अमन एक ग्रैंडसन है जो अपनी ग्रैंड मदर को बहुत मिस कर रहा है क्योंकि उसकी ग्रैंड मदर कहीं बाहर गई हुई हैं। अब वो बाहर गई हैं, उनसे बात करने के लिए अमन उन्हें एक लेटर लिख रहा है और उस लेटर में वो क्या-क्या लिख रहा है, आओ इसे पढ़कर समझते हैं। Dear grandmother, I am a good boy. I wake up in the morning. I brush my teeth. I take bath. I drink milk. I go to school. I don't cry. I help mother. Your lovingly Aman. बच्चों आओ अब हम इस लेटर का हिंदी मीनिंग समझते हैं कि अमन ने अपनी ग्रैंड मदर को क्या-क्या लिखा था। Dear grandmother, I am a good boy. प्यारी दादी माँ, मैं एक अच्छा लड़का हूँ। मैं I wake up in the morning. मैं सुबह उठ जाता हूँ। I brush my teeth. I take bath. मैं मेरे दांतों को ब्रश से साफ करता हूँ और नहाता हूँ। I drink milk. I go to school. मैं दूध पीता हूँ और मैं स्कूल जाता हूँ। I don't cry. क्योंकि अमन गुड बॉय है इसलिए वो रोता नहीं है। I help mother. और वह बोलता है कि मैं अपनी मदर के वर्क में उनकी मदद करता हूँ, उनकी हेल्प करता हूँ। योर लविंगली अमन, आपका प्यारा अमन। सो चिल्ड्रन, तुमने देखा कि अमन अपने दादी को जब लेटर लिख रहा था उस लेटर में कुछ न्यू वर्ड्स भी थे। आओ इनके हिंदी मीनिंग समझते हैं। ग्रैंड मदर मीन्स दादी, वेकअप मीन्स जागना, बाथ मीन्स नहाना, ड्रिंक मीन्स पीना, हेल्प मतलब मदद करना, योर मतलब आपका, लविंगली मतलब प्रिय या प्यारा। अब बच्चों अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज करते हैं। यहाँ तुम्हें दो कॉलम में कुछ वर्ड्स दिए हैं जिन्हें तुम्हें मैच करना है। When do you do these? आप ये काम कब करते हो? गो टू स्कूल। बताओ ये काम आप कब करते हो? इवनिंग, मॉर्निंग, नाइट या afternoon? Very good. Go to school मतलब स्कूल जाने का काम तुम मॉर्निंग में करते हो।
Good. Next word is brush. अपने दांतों को तुम ब्रश कब करते हो? Right right. हम सब अपने दांतों में मॉर्निंग में ब्रश करते हैं, तो ब्रश को किससे मैच करेंगे? मॉर्निंग से। टेक बाथ। अब बताओ नहाने का समय कौन सा होता है? शाबाश, इसमें आएगा मॉर्निंग, इसे हम मॉर्निंग से मैच करेंगे। गो टू बेड, सोने के लिए बिस्तर पर कब जाते हो? राइट, नाइट में हम जाते हैं सोने के लिए, इसलिए हम गो टू बेड को नाइट से मैच करेंगे। टेक लंच, अब बताओ लंच मतलब दोपहर का खाना कब खाते हैं हम? वेरी गुड, दोपहर का खाना हम आफ्टरनून में खाते हैं, ठीक है। टेक डिनर, अब डिनर मतलब रात का भोजन, रात का भोजन कब करते हैं हम? वेरी गुड, रात का भोजन हम करते हैं नाइट में, इसलिए हम इसे नाइट से मैच करेंगे। Do my homework, अब बताओ होमवर्क आप कब करते हो? I think आप ये सब इवनिंग में करते होगे, इसलिए हम इसे इवनिंग से मैच करेंगे। टेक ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट मतलब सुबह का नाश्ता, तो सुबह का नाश्ता हम कब करते हैं? मॉर्निंग में करते हैं। Very good. So children, अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज करते हैं। इसमें क्या करना है तुम्हें? Put comma, full stop, question mark and use capital letter where necessary. मतलब यहाँ कुछ सेंटेंसेस दिए हुए हैं, इसमें तुम्हें देखना है कि किस जगह पर फुल स्टॉप आएगा, किस जगह पर कॉमा लगना चाहिए और किस जगह पर क्वेश्चन मार्क लगाना चाहिए, और कब किस सेंटेंस में हमें कौन सा लेटर कैपिटल लेटर से स्टार्ट करना चाहिए, ये भी हम इस एक्सरसाइज से समझेंगे। So first sentence is I am Mukesh. अब देखो इसमें, इस सेंटेंस में फुल स्टॉप नहीं लगा है। सो, इसके आंसर में देखो चिल्ड्रन कि हम आई को कैपिटल लेटर लिख रहे हैं, क्योंकि कभी भी किसी सेंटेंस के स्टार्टिंग हमें कैपिटल लेटर से करना चाहिए, और फिर मुकेश के बाद में फुल स्टॉप आएगा। Next, my brother bought bananas, apples and oranges. अब इस सेंटेंस में देखो बहुत सारी चीज़ों के नाम लिखे हैं, लेकिन इनके बीच में कॉमा नहीं लगा है। तो इसका जब हम आंसर लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, कहाँ पर कॉमा आएगा, ध्यान से देखना। My brother bought bananas, एप्पल्स, इन दोनों के बीच में कॉमा लगाएँगे, एंड ऑरेंजेस, इसके बाद फुल स्टॉप आएगा। Next sentence is can you play with me. अब यहाँ बताओ क्या पूछा जा रहा है, क्या तुम मेरे साथ खेलोगे? तो क्या मतलब क्वेश्चन किया जा रहा है। सो चिल्ड्रन, यहाँ पर देखो कि इस प्रश्न में, इस सेंटेंस में क्वेश्चन मार्क नहीं आया है। तुम्हें तो पता है जब कोई क्वेश्चन किया जाता है और जब हम उसे लिखते हैं तो उस सेंटेंस के लास्ट में हमें क्वेश्चन मार्क लगाना चाहिए। तो इसमें जब हम इसका आंसर लिखेंगे तो कैन मतलब सेंटेंस के स्टार्टिंग का फर्स्ट लेटर जो रहेगा वो कैपिटल लेटर रहेगा और लास्ट में हम क्वेश्चन मार्क लगाएँगे। ठीक है। Next sentence is you are my friend. अब देखो इस सेंटेंस में क्या आना चाहिए? वेरी गुड, इस सेंटेंस के लास्ट में हमें फुल स्टॉप लगाना है। Next sentence is is your father in the house. अब देखो यह भी क्या है, एक क्वेश्चन है, क्या तुम्हारे पिता घर के अंदर हैं? तो फिर प्रश्न किया जा रहा है, इसका मतलब इस सेंटेंस में भी हमें क्वेश्चन मार्क लगाना है। बट पहला लेटर is में जो आई है वो कैपिटल लेटर होगा। ठीक है। Next sentence is Meena, Tina and Reena are sisters. अब देखो यहाँ पे मीना और टीना दो लड़कियों के नाम आए हैं, लेकिन इनके बीच में कॉमा नहीं लगा है। तो आंसर में हम लिखेंगे Meena comma Tina and Reena are sisters और लास्ट में फुल स्टॉप। और इस सेंटेंस में देखो मीना, टीना एंड रीना किसी पर्सन का नाम है, तो जब किसी पर्सन का नाम लिखा जाए उसका भी फर्स्ट लेटर जो होता है वो कैपिटल लेटर होता है। ठीक है, आओ अब मैं तुम्हें कुछ होमवर्क देती हूँ, जैसे what do you do daily and when. आओ अब ये बताओ तुम ये काम रोजाना कब करते हो। जैसे देखो यहाँ पे कुछ कॉलम्स में कुछ वर्ड्स दिए हैं जिन्हें मिलाकर तुम्हें सेंटेंस बनाना है। जैसे फर्स्ट कॉलम में क्या दिया हुआ है, आई, फिर read story books in the evening. यदि मैं इन सारे वर्ड्स को मिला दूं तो एक सेंटेंस बनेगा I read story books in the evening. तो अब तुम बाकी के सेंटेंसेस भी इसी तरह से मैच करके बनाओ। Next homework is complete the table. यहाँ देखो टेबल में कुछ सेंटेंस दिए हैं, लेकिन वहाँ पर वो अधूरे हैं जिसे तुम्हें पूरा करना है। Things I do every day, things I did yesterday. To every day मतलब हर दिन, तुम कौन कौन सी चीज़ें हर दिन करते हो। और नेक्स्ट कॉलम में देखो थिंग्स I did yesterday, कौन सा काम तुम अगले दिन करने वाले हो। तो ये सब तुम्हें फिल करना है। जैसे फर्स्ट एग्जांपल देखो, I get up at six thirty A M. ठीक है, अब तुम खुद सोचो कि तुम इन वर्क्स को कब और कैसे करते हो, किस टाइम पर करते हो, और इस फिल इन द ब्लैंक्स को कंप्लीट करो। ठीक है, जल्दी ही हम अगली क्लास में मिलेंगे, तब तक घर पर रहो, सुरक्षित रहो।